नमस्कार, Guddi ki Potli में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बाजरे की मीठी गुड़ वाली रोटी बनाएंगे। सर्दियों में बाजरे की मीठी गुड़ वाली रोटी बहुत ही टेस्टी लगती है, हमारे शरीर को गर्माइश देती है और ताकत भी देती है। सबसे बड़ी बात है, ना तो ये ऑनलाइन मिलती है और ना ही ये ऑफलाइन मिलती है। इसे हमें घर में ही बनाना है और इसको बनाने की सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी, ताकि आपकी भी बाजरे की मीठी गुड़ वाली रोटी पहली बार में ही ठीक बन जाए। और बाजरे की रोटी को एक बार बनाकर आप पंद्रह दिन तक खा भी सकते हो। बस जब रोटी खानी हो तब आप इसे हल्का सा गर्म कर लें, रोटी एकदम से सॉफ्ट हो जाएगी। हाँ, बाजरे की रोटी बनाते समय एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना, वरना आपकी बाजरे की रोटी ठीक नहीं बनेगी। तो आइए अब हम अपनी बाजरे की मीठी गुड़ वाली रोटी बनानी शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक हम्बल रिक्वेस्ट, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री है। तो आइए अब हम अपनी बाजरे की मीठी गुड़ वाली रोटी बनानी शुरू करें। बाजरे की रोटी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप से भी कम पानी लिया है। करछी से नापने पर ये दो करछी पानी है। और गुड़ पिघलाने के लिए यहाँ पर हम पानी इसलिए कम ले रहे हैं ताकि पिघला हुआ सारा का सारा गुड़ आटे में चला जाए। यदि इस स्टेज पर गुड़ को पिघलाने के लिए हमने ज़्यादा पानी ले लिया और आटा गूंथने के लिए, अ, पानी पूरा ना लगा, आटा गूंथने के बाद पानी बच गया, तो रोटी में मिठास कम हो जाएगी, गुड़, गुड़ कम जाएगा। इसीलिए यहाँ पर पानी मैं बहुत कम ले रही हूँ। और इसी के साथ साथ दो सौ पचास ग्राम मैंने गुड़ लिया है। गुड़ को पिघलाने के लिए एक तो आपको इसके पास खड़े होना है, दूसरा गुड़ को पिघलाने के लिए गैस को मैक्सिमम लो फ्लेम पर रखेंगे। गुड़ को पिघलाने के लिए कभी भी गैस को हाई फ्लेम पर नहीं करना। जैसे ही आप गैस को हाई फ्लेम पर करोगे गुड़ उबलकर गैस के ऊपर गिर जाएगा, जैसे दूध उबलकर गैस पर गिर जाता ना, बिल्कुल वैसे ही। और गुड़ की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ को हमने पिघलाना है। यहाँ पर गुड़ हमारा अच्छे से पिघल गया है।
और अब हम इसे ठंडा करेंगे। जब तक हमारा गुड़ ठंडा हो रहा है तब तक हम अपने आटे की तैयारी कर लेते हैं। बाजरे की मीठी गुड़ वाली रोटी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 250 ग्राम बाजरे का आटा लिया है, जिसे मैंने छलनी से छान लिया है। आटा छानने के बाद बचे हुए छानगुड़ को, जिसे कुछ लोग चौकर भी बोलते हैं, इसको फेंकिएगा मत। सर्दी में जब जुकाम, खांसी, नाक से पानी आने के लिए हम बेसन का सीरा बनाते हैं, यदि बेसन के साथ बाजरे का छानबूर, चौकर जिसे कहते हैं, डाल दिया जाए तो बेसन का सीरा एक तो गर्माइश भी ज़्यादा देता है और दूसरा ताकत भी ज़्यादा देता है और टेस्टी भी ज़्यादा लगता है। हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप से भी कम, करछी से नापने पर एक कप बारीक सौंफ है। और यदि आपके घर में सौंफ मोटी है तो भी कोई बात नहीं, आप उसे मिक्सी में हल्का सा चला लीजिए, पीस लीजिए, तो आपकी सौंफ भी बारीक हो जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ नारियल का चूरा। मीसिंग कप से नापने में ये टू थर्ड कप से कम नारियल का चूरा है और करछी से नापने पर ये दो करछी नारियल का चूरा है। नारियल के चूरे को ना कम करना है और ना ही ज़्यादा करना है, क्योंकि नारियल का चूरे को कम करने से आपकी रोटी सख्त बनेगी और नारियल का चूरा ज़्यादा डालने से रोटी टूट जाएगी, क्योंकि नारियल के तेल, नारियल में घी या तेल होता है ना, इसलिए इसको हम ना कम कर सकते हैं और ना ही ज़्यादा कर सकते हैं। और आप इसमें ड्राई फ्रूट को कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो, सौंफ कम कर सकते हो, ज़्यादा कर सकते हो, पर नारियल का चूरा आपने इतना ही डालना है। इसी के साथ नारियल को हमने कद्दूकस की बारीक वाली साइड से कद्दूकस किया है। नारियल को कद्दूकस की मोटी वाली साइड से कद्दूकस बिल्कुल ना करें, इससे हमारी रोटी बनाते समय टूटती रहेगी। यहाँ पर मैंने बादाम, काजू, अखरोट तीनों को मिक्सी में दरदरा पीस लिया है और ये मेजरिंग कप से नापने पर एक कप से थोड़ी सी कम ड्राई फ्रूट है। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के अनुसार कुछ भी डाल सकते हो, कम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी डाल सकते हो। और इसे मैंने सूजी जैसा दरदरा पीस लिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने सब कुछ मिक्स कर लिया है। अब हम छलनी से छानते हुए सारे गुड़ को आटे पर डाल देंगे और आटे को गूंद लेंगे। यदि ज़रूरत पड़ी तो इसी गुड़ वाले फ्राइंग पैन में ही आधा एक करछी पानी डालकर उसे भी हम आटे में डाल देंगे। यहाँ पर हल्का सा पानी कम लग रहा है, हम गुड़ वाले फ्राइंग पैन में ही आधी करछी पानी डालकर ज़रूरत के अनुसार आटे पर डाल देंगे और आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे।
यहाँ पर हमने अपने बाजरे के आटे को अच्छे से गूंद लिया है। लास्ट में इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तेल ही लगाना है, घी बिल्कुल नहीं लगाना। हम यहाँ पर सरसों का तेल लगा रहे हैं, आप कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तेल लगाकर इस तरह से आठ दस बार करेंगे। ऐसे करने से एक क्रैकलेस क्रैकलेस डो और एक चिकना डो बनकर तैयार हो जाएगा। और इसे सेट करने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए बिल्कुल नहीं रखना है। अब हम इसके पेड़े बनाएंगे और पेड़े बनाने से पहले गैस पर लो फ्लेम पर तवे को रख देंगे। पेड़ा बनाने के लिए सरसों के तेल को दोनों हथेलियों पर लगा लेंगे और एक संतरे के आकार जितना आटा लेंगे। पहले ऐसे करेंगे, हथेली के किनारे पर जोर लगाएंगे। ऐसा हम दो तीन बार करेंगे, बस फिर घुमाकर एक गोल सा पेड़ा बना लेंगे। बस हो गया गोल पेड़ा तैयार। अब हम इसे अपने हाथ की मदद से इस तरह थोड़ा सा पहले चपटा कर लेंगे और फिर पहिया चलाते हुए इसके किनारों को बिल्कुल एक जैसा गोल कर लेंगे। जब एक बार लोई के किनारे एकदम से गोल हो जाते हैं, लोई एकदम से गोल बनकर तैयार हो जाते हैं, तो उसके बाद जब हम रोटी बेलते हैं, रोटी अपने आप गोल आएगी, साथ में रोटी के किनारे टूटेंगे भी नहीं। बस हो गई गोल लोई तैयार। है ना कितना आसान। हम इसे बेलेंगे। बेलने के लिए चकले के ऊपर मोटी पन्नी रखेंगे और उसके ऊपर कोई तेल लगाना है। हम यहाँ सरसों का तेल लगा रहे हैं, आप कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हो। और हाथ की मदद से हम इसे पन्नी के ऊपर फैला देंगे। पन्नी के ऊपर घी या देसी घी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना। आपकी रोटी गोल तो बन जाएगी, लेकिन जब आप इसे पन्नी से उतारेंगे तो रोटी आपकी पन्नी के साथ चिपक जाएगी। बाजरे की मीठी रोटी बनाने के बस दो ही स्टेप हैं। पेड़े को पन्नी के सेंटर में रखेंगे और नंबर एक, हाथ की इस चीज़ को पेड़े के किनारे में रखेंगे। नंबर दो, इसको पुश करते हुए आगे ले जाएंगे। एक दो, एक दो, बस इन्हीं दो स्टेप को लगातार रिपीट करते हुए हम अपनी बाजरे की गोल गोल रोटी बनाकर तैयार कर लेंगे। है ना कितना आसान बाजरे की रोटी को बनाना। यहाँ पर हमारी बाजरे की रोटी बनकर तैयार हो गई है। बाजरे की रोटी हल्की सी मोटी होती है और इसको हम उठाएंगे कैसे? बाजरे की रोटी को उठाने के लिए सीधे हाथ को हम अपनी रोटी के ऊपर सपोर्ट देंगे और उल्टे हाथ से पन्नी से इस तरह से रोटी को हाथ के ऊपर पलटकर धीरे से हम अपने मोमजामे को पन्नी को हटा देंगे।
रोटी को लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट बिल्कुल नहीं करना। इसी के साथ रोटी को सीधे हाथ से हम तवे पर डालें। यहाँ पर तवे को मैंने गैस पर लो फ्लेम पर रखकर गर्म किया हुआ है। इसी के साथ यहाँ पर मैं लोहे के तवे का इस्तेमाल कर रही हूँ। बाजरे की रोटी लोहे के तवे पर अच्छी बनती है। यदि तवा सीधा हो तो और भी ज़्यादा अच्छा है। अब हम चम्मच की मदद से तवे के ऊपर घी लगा लेंगे। देसी घी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है और वनस्पति घी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। बस तवा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। सीधे हाथ से अपनी रोटी को बिल्कुल धीरे धीरे तवे के ऊपर रखते हुए हाथ को हम अपने को बाहर निकाल लेंगे। बस डल गई बाजरे की रोटी तवे के ऊपर, है ना कितना आसान। कैसे पता चलेगा कि बाजरे की रोटी नीचे से सीख गई या नहीं? जब बाजरे की रोटी नीचे से सीख जाएगी तो इसके जो किनारे हैं ना, ये सारे किनारे गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे और जब गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो ऊपर का कलर भी चेंज हो जाएगा। फिर हम अपनी इसकी साइड को चेंज करेंगे। यहाँ पर आप किनारों को देख लीजिए, सारे किनारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और रोटी ने ऊपर से भी कलर चेंज कर लिया है। अब हम इसकी साइड को चेंज करेंगे। यदि हमारी रोटी नीचे से अच्छी तरह से सिक चुकी होगी तो साइड चेंज करते समय ये तवे के साथ चिपकेगी नहीं। सबसे पहले चक्कू की मदद से हम धीरे धीरे इसके किनारों को नीचे से छुड़वा लेंगे। अगर नीचे से कच्ची होगी तो इसके किनारे टूटते रहेंगे। अब हम चक्कू के एक किनारे से रोटी को हल्का सा उठाएंगे और यहीं से हम छन्नी को रोटी के नीचे रख देंगे और रोटी के ऊपर अपने लेफ्ट हैंड की सपोर्ट देते हुए बिल्कुल धीरे से इसकी साइड को चेंज करेंगे और अपने तवे के ऊपर डाल देंगे। यहाँ पर आप देख लीजिए रोटी ऊपर से कितनी अच्छे से सिक गई है। अब हम एक बार फिर से इसके चारों तरफ देसी घी को लगा देंगे और लो फ्लेम के ऊपर नीचे वाली साइड के सिकने तक पकाएंगे। यहाँ पर हमारी रोटी नीचे से सिक कर तैयार हो गई है। अब हम इसको बिल्कुल पहले की तरह ही अपनी रोटी को उठाकर हाथ की सपोर्ट देकर साइड को चेंज करेंगे और आप देख लीजिए कितनी अच्छी रोटी बनकर तैयार हुई है। इसी तरह से हम अपनी बाकी की सारी रोटी बनाकर भी तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमारी सारी की सारी बाजरे की रोटी बनकर तैयार हो गई है। 250 ग्राम आटे से पांच रोटी बनकर तैयार हुई है और सारी रोटी एकदम से लाइट गोल्डन ब्राउन करके हमने सेकी है। इसी के साथ ही एक रोटी मेरी गलती की वजह से टूट गई थी। जब मैंने इसकी साइड को चेंज किया तो मैंने हाथ की सपोर्ट नहीं दी और बस इतनी में ही मेरी रोटी टूट गई। यहाँ पर मैं आपको रोटी को तोड़कर दिखा रही हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट रोटी बनी है, अंदर से एकदम खस्ता रोटी बनी है। बाहर से दोनों साइड के अच्छे से सेकने के कारण अंदर से भी हमारा आटा अच्छे से पक चुका है। ऐसा नहीं है कि आटे को हाथ लगाने से हमारे हाथ में कुछ चिपचिपापन महसूस हो रहा हो।
और सर्दियों में एक बार हमारे तरीके से बाजरे की रोटी बनाकर ज़रूर खाइएगा, सबको ज़रूर पसंद आएगी। जब भी आपने बाजरे की रोटी खानी हो, बस हल्की सी गर्म करें और चाय गर्मा गर्म चाय के साथ, दूध के साथ खा लीजिए। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, बताने का तरीका कैसा लगा, प्लीज़ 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 मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। जल्दी ही मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Guddi ki Potli। नमस्कार, धन्यवाद।